हेलो दोस्तों, उत्कर्ष परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो चलिए जरा चला जाए बिहार की सांस्कृतिक विरासत के अंदर झांक करके देखा जाए तो दोस्तों बिहार के अंदर सांस्कृतिक विरासत में अगर देखेंगे तो हम लोगों के पास दोस्तों अनमोल धरोहरें हैं सांस्कृतिक विरासत में। इसी अनमोल धरोहर में एक है दोस्तों बिहार में फेमस मधुबनी चित्रकला। तो चलिए जरा मधुबनी चित्रकला के बारे में दोस्तों चर्चा करा जाए। मधुबनी चित्रकला को अगर देखेंगे तो ये बिहार की दोस्तों ऐतिहासिक, सामाजिक, सांस्कृतिक विरासत की एक अनमोल धरोहर है, जो कि दोस्तों प्राचीन काल से विकसित एक चित्रकला है। इस चित्रकला के प्रमाणिक साक्ष्यों के संबंधों में अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इस चित्रकला का पहला वर्णन श्रृंगार रस के कवि दोस्तों विद्यापति का नाम आप सभी जानते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसका वर्णन जो है ये विद्यापति की कविताओं में, विद्यापति की एक रचना है दोस्तों कीर्ति पताका। इसी कीर्ति पताका में सबसे पहले इसका वर्णन, इसका साक्ष्य प्राप्त होता है कि ऐसी कोई चित्रकला है जिसको मधुबनी चित्रकला के नाम से संबोधित किया गया, जाना गया। ये चित्रकला अगर देखेंगे तो अपने अंदर दोस्तों बहुत ढेर सारी विशेषताओं को लेकर के बैठी हुई है। सबसे पहले अगर देखा जाए तो इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है कि दोस्तों ये पूरी तरह से प्राकृतिक चित्रकला का उदाहरण है। इसमें अधिकतर प्राकृतिक रंगों का ही प्रयोग किया जाता है। आमूमन चित्रकला के गतिविधियों में आप देखेंगे तो हाई फाई लोग ब्रश या कलर्स का यूज करते हैं, लेकिन इसमें प्राकृतिक आवरण, प्राकृतिक रंग और हाथों से ही दोस्तों, हाथ की अंगुलियों से ही यह चित्रकला हो जाती है। हाँ, इसमें कभी कभार दोस्तों ब्रश के तौर पर अगर देखेंगे तो मूज का कूच बना करके इससे पेंटिंग यानी चित्रकारी करी जाती है। ये मधुबनी चित्रकला की दोस्तों सबसे बड़ी विशेषता होती है। यही वजह है कि ये जनमानस के रग रग में है। तो दोस्तों इसमें अधिकतर अगर देखेंगे तो मधुबनी चित्रकला में रंग बिरंगे रंगों का प्रयोग होता है, जिसमें अगर देखेंगे तो हरे रंग का, पीले रंग का, लाल रंग का, नीला, काला, केसरिया, नारंगी, बैगनी, ये वे रंग हैं जो इस चित्रकला में दोस्तों सबसे अधिक प्रयोग किए जाते हैं। इस चित्रकला के चित्रकारी में इन विविध रंगों का प्रयोग सबसे अधिक होता है। और ध्यान इस बात का रखा जाता है कि जो भी रंग हों वो क्या हों, प्राकृतिक हों। वो सभी रंग क्या हों, प्राकृतिक तरीके से बनाए जाते हैं। ये चित्रकला चित्रकला को अगर देखा जाए तो दोस्तों ये जो मधुबनी चित्रकला है इसको तीन भागों में डिवाइड किया जाता है। आपके एग्जाम में भी इसको लेकर प्रश्न बहुत बार पूछ चुका है कि मधुबनी चित्रकला के कितने प्रकार बनते हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, मधुबनी चित्रकला के जो प्रकार होते हैं वो तीन होते हैं। एक तो भित्ति चित्र होता है, एक अरिपन चित्र होता है और एक पट्ट चित्र होता है। हालांकि दोस्तों इस चित्रकला के शुरुआत में अगर देखेंगे तो इसमें सबसे अधिक भित्ति चित्र ही जनरेट किए जाते थे, यानी भित्ति चित्र ही बनाए जाते थे। बाद में दोस्तों अपनी सुविधा अनुसार, अपनी सोच के अनुसार लोगों ने इसके अलग-अलग स्वरूप बनाने प्रारंभ किए, जिसमें अरिपन चित्र, तो अरिपन चित्र भी दोस्तों इसका प्राचीनतम ही प्रमाण होता है। फिर आगे चल करके पट्टचित्र जो कपड़े पर बनाया जाता है, यह पट्टचित्र बिहार के साथ साथ दोस्तों नेपाल में भी इसका प्रचलन फैला हुआ है। इसमें दोस्तों जो भित्ति चित्र हम लोग देखते हैं, ये इस चित्रकला की सबसे बड़ी विशेषता है, यानी इसमें क्या है, ये इसका सबसे बड़ा समूह होता है और यही इसमें सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। जो भित्ति चित्रकला इसके अंतर्गत बनाई जाती है, इस भित्ति चित्रकला को भी दोस्तों तीन रूपों में बांट करके देखते हैं। इसके तीन रूपों में अगर देखेंगे, जो भित्ति चित्र है इसके अंतर्गत, इसमें दोस्तों इसका एक स्वरूप होता है गोसानी घर की सजावट। क्या होती है? गोसानी घर की सजावट। तो ये गोसानी घर की जो सजावट होती है मधुबनी भित्ति चित्रकला के अंतर्गत, ये धार्मिक महत्व लेकर के आती है। इसका महत्व क्या होता है? धार्मिक होता है। और इसके अंतर्गत दोस्तों धार्मिक आवरण का प्रदर्शन किया जाता है। जो धार्मिक देवी देवता हैं उनका प्रदर्शन होता है, जैसे शिव पार्वती हो गए, राधा कृष्ण हो गए, सीता राम हो गए, देवी दुर्गा का दोस्तों प्रतिबिंब इसके माध्यम से चित्रित किया जाता है, जो गोसानी घर की सजावट होती है। इसके अलावा भित्ति चित्र में दोस्तों जो दूसरा स्वरूप होता है वो कहलाता है कोहबर घर की सजावट। कोहबर घर की सजावट दोस्तों ये बहुत ही लोकप्रिय होता है। ये कोहबर घर की सजावट जो होती है अधिकतर ये दोस्तों घर के अंदर करी जाती है और यह सजावट सामान्यतः अगर देखेंगे तो शादी विवाह के समय देखने को आती है, जब नव दंपत्ति शादी विवाह के बंधन में बंध करके नए जीवन में प्रवेश करने के लिए दोस्तों होता है, तो उसके कुछ सामाजिक संकेतों, कुछ सामाजिक उत्तरदायित्वों के निर्वहन के लिए कोहबर घर की सजावट होती है, घर के अंदर होती है। अमूमन दोस्तों इसमें अगर देखेंगे तो कामुक चित्र बनाए जाते हैं। इसमें क्या होते हैं, अमूमन जो है वो कामुक चित्र बनाए जाते हैं। इसी कोहबर घर की सजावट की तरह दोस्तों एक कोहबर घर की कोनिया सजावट होती है, जो कि भित्ति चित्र का तीसरा स्वरूप ये निकल करके आता है। तो ये कोहबर घर की कोनिया सजावट, यह भी दोस्तों सामान्यतः जो है वो शादी विवाह के अवसर पर ही बनाई जाती है। और ये दोस्तों एक प्रकार का सामाजिक मैसेज देता है, संदेश देता है। जो नव दंपत्ति होता है अपना जीवन शुरू करने के लिए जो दोस्तों इस रण क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, उसके लिए ये कई प्रकार के संकेतों का प्रतीक बन करके उसको दोस्तों प्रेरित करता है, उसको मैसेज देता है और उसको जीवन के यथार्थ का प्रतिबिंब परिचित कराता है। तो ये तीन समूहों में हो जाते हैं। इसमें दोस्तों कोहबर घर की जो कोनिया सजावट होती है, इसमें पशु पक्षियों से रिलेटेड कुछ संकेतांक होते हैं जिनका अलग-अलग महत्व होता है और ये आपके एग्जाम में भी बहुत बार पूछा है।
तो कोहबर घर की सजावट जो कोनिया होती है उसमें कुछ प्रतीक चिन्ह होते हैं। जैसे दोस्तों इसमें केला प्रतीक चिन्ह के तौर पे केला का प्रयोग किया जाता है, जो कि दोस्तों केला इसमें अगर देखेंगे तो प्रतीक चिन्हों के ये बहुत ढेर सारे आप देख पा रहे हैं, ये इसके प्रतीक चिन्हों के दोस्तों ये प्रतीक आपको नजर आ रहे हैं। तो इसमें केला, केला जो होता है दोस्तों ये मांसलता के प्रतीक के तौर पे इसमें देखा जाता है। इसके अलावा दोस्तों मछली कोहबर घर में निकल के आती है, तो इसमें ये मछली जो होती है ये कामोत्तेजना के प्रतीक के तौर पे इसको देखा जाता है। इसके अलावा दोस्तों सिंह यानी शेर, तो जो शेर होता है वो इसमें दोस्तों शक्ति के प्रतीक के रूप में होता है। इसके अलावा इसमें दोस्तों सुग्गा यानी तोता जिसको बोलते हैं आप, पैरट, तो ये कामवाहक के प्रतीक के तौर पर यहां पर देखा जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें प्रतिबिंब के तौर पे हाथी एवं घोड़ा है। हाथी एवं घोड़ा को देखेंगे तो ये ऐश्वर्य के प्रतीक के तौर पे जाना जाता है। इसमें दोस्तों बांस, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा है कि बांस किसका प्रतीक है, तो बांस दोस्तों ये वंश वृद्धि का प्रतीक है। ये क्या है? वंश वृद्धि का प्रतीक होता है। कमल का पत्ता दोस्तों इसमें नजर आता है, तो ये स्त्री के प्रजनिंद्रिय के प्रतीक के तौर पर इसका इस्तेमाल होता है। हंस एवं मयूर अगर देखेंगे तो ये दोस्तों शांति के प्रतीक के तौर पे इसमें प्रदर्शित किए गए हैं। और इसके अलावा सूर्य एवं चंद्रमा, सूर्य और चंद्रमा जो है दोस्तों ये दीर्घ जीवन के प्रतीक के रूप में यहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि ये सब प्राकृतिक आवरण हैं और इनके माध्यम से सामाजिक जीवन के विविध संकेत दिए जा रहे हैं। ये इसकी दोस्तों, ये इसकी सामाजिक परंपरा का प्रतीक प्रतिबिंब बनकर के हम लोगों के सामने आता है और इसका दोस्तों समाज में व्यापक प्रभाव है। इसके अलावा दोस्तों मधुबनी चित्रकला का जो दूसरा स्वरूप बनता है, जो दूसरा स्वरूप है, इसको हम लोग बोलते हैं अरिपन। अरिपन अगर देखेंगे दोस्तों सामान्यतः इसको आप समझ सकते हैं जैसे रंगोली चित्रकला यानी रंगोली का दोस्तों आप प्रयोग जानते हैं, तो ये अरिपन कुछ इसी तरह से होता है। इसको दोस्तों भूमि चित्रण भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? इसको भूमि चित्रण भी कहते हैं। सामान्यतः अगर देखेंगे तो इसके अंतर्गत दोस्तों आंगन या चौखट पे ये इसके अंतर्गत चित्रण किया जाता है। ये पांच श्रेणियों के दोस्तों इसमें भिन्न भिन्न चित्र बनाए जाते हैं जो प्रतिबिंबों के तौर पे इसमें लिए जाते हैं। हालांकि कोई इसमें ये नहीं है, लिमिटेशन नहीं है, आप अपनी सोच से कुछ नया भी कर सकते हैं, लेकिन अमूमन इसमें दोस्तों पांच प्रतिबिंब का सामान्यतः प्रयोग किया जाता है, जिसमें मनुष्य और पशु पशु पक्षियों के चित्र बनाने की बात होती है। इसके अलावा देखेंगे तो वृक्ष, फल, फूल के चित्र बनाए जाते हैं, तांत्रिक प्रतीकों के दोस्तों चिन्ह बनाए जाते हैं, देवी देवताओं के चित्र बनाए जाते हैं, स्वास्तिक द्वीप चित्र इसमें बनाए जाते हैं। तो स्वास्तिक दीप जो होता है, दीपक जो होता है दोस्तों, ये इसमें बनाया जाता है। इसके लिए विशेष अवसर जैसे कोई अनुष्ठान है घर परिवार में, कोई व्रत है, कोई त्यौहार है, दिवाली है, छठ मैया व्रत है, तो ऐसी दशा में दोस्तों ये अरिपन चित्र का विशेष महत्व हो जाता है। कोई धार्मिक अवसर चल रहा है तो उन सब में इसके द्वारा चित्रकारी करी जाती है, इसको अरिपन चित्रकला बोलते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसका जो तीसरा स्वरूप हमने आपको बताया था ये पट्टचित्र है। पट्टचित्र दोस्तों ये छोटे-छोटे कपड़ों पर या कागज पर इसमें चित्रकारी करी जाती है और ये चित्रकला भारत के साथ साथ दोस्तों नेपाल में, यानी बिहार के साथ साथ अगर देखेंगे तो नेपाल में भी इसका प्रचलन है। तो ये दोस्तों मधुबनी चित्रकला के तीन प्रकारों का ये तीसरा स्वरूप होता है। मधुबनी चित्रकला की चर्चा इन दिनों दोस्तों पूरे भारत के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है। भारत में दोस्तों मधुबनी चित्रकला के प्रतीक कहां-कहां पर आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देंगे जो इसके महत्व को प्रदर्शित करते हैं। तो जैसे जयंती जनता एक्सप्रेस के जो डिब्बे हैं, यानी ट्रेन है दोस्तों, उसके डिब्बे पर इसका चित्रण किया गया है। दिल्ली संसद भवन द्वार, अगर आप दिल्ली संसद भवन घूमने जाएंगे तो दिल्ली संसद भवन का जो प्रवेश द्वार है वहां पर भी दोस्तों आपको मधुबनी चित्रकला दिखाई देगी। पटना रेलवे स्टेशन पर चले जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको मधुबन, मधुबनी चित्रकला, पटना गंगा रिवर फ्रंट का जो निर्माण हो रहा है वहां पर भी दोस्तों मधुबनी चित्रकला दिखाई देगी। मधुबनी रेलवे स्टेशन पर तो ये रहेगी ही रहेगी। तो विभिन्न क्षेत्रों में दोस्तों जब आप यात्रा करेंगे तो यहाँ आपको मधुबनी चित्रकला राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिबिंब के तौर पर बिहार का नेतृत्व करते हुए आपको मिल जाएगी। तो ये दोस्तों बिहार की एक ऐसी विरासत है जो बिहार के लोगों को दोस्तों हर क्षण हर समय खुश और प्रसन्न रखने का दोस्तों एक बहाना दे देती है, जिससे अपने हर मुसीबतों हर परेशानियों को भूल करके इस सामाजिक जीवन में लोग रम बस जाते हैं और हर परिस्थिति में दोस्तों अपने जीवन का आनंद लेते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों ये पेंटिंग बरबस मन मोह लेती है। आप देख पा रहे हैं एक झोपड़ी पर बनाई गई ये पेंटिंग, झोपड़ी के दीवार पर दोस्तों ये किसी को भी दूर से ही अपनी ओर आकर्षित कर लेगी और ये आपको दोस्तों परम संतोष परम शांति की प्राप्ति कराने में सक्षम है ये चित्रकला। ये है दोस्तों बिहार की विशेषता, बिहार की सबसे बड़ी खासियत। तो मधुबनी चित्रकला से बहुत ढेर सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में इन दिनों पूछे जा रहे हैं। जितने भी प्रश्न बनेंगे ये सब आपके इस वीडियो से। तो चलिए दोस्तों अगली श्रृंखला में बिहार की कला संस्कृति में कुछ और महत्वपूर्ण लेकर के आएंगे। कौन सा टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा आप कमेंट्स करके भी बता सकते हैं। तो चलिए रखिए अपना विशेष ख्याल, मिलते हैं अगली श्रृंखला में। तब तक के लिए जय हिंद।